यूट्यूब से सीखा तंत्र-मंत्र और दी बच्ची की बलि। बच्ची के 5 अंगों से खून निकालकर देवी मां को चढ़ाया। कातिल का दावा, देवी मां ने सपने में आकर बलि देने को कहा। तस्वीर में जो लड़की आप देख रहे हैं ये है 12 साल की अनुष्का। अनुष्का की मौत के पीछे न तो कोई हादसा है और न ही कोई दुश्मनी, बल्कि इसकी मौत काले जादू के चक्कर में हुई है। अनुष्का के मामा और मामी ने काले जादू के झांसे में आकर अपनी भांजी की बलि दे दी। अनुष्का की गर्दन, माथा, पेट, सीना और हाथ से खून निकालकर बलि चढ़ा दी और फिर डेड बॉडी को पास के खेत में फेंक दिया। मामा मामी इतने शातिर थे कि उन्होंने इस वारदात को इतनी सफाई से अंजाम दिया कि पुलिस को इस मर्डर मिस्ट्री को सुलझाने में पसीने छूट गए। लेकिन फिर एक शोल से वारदात सुलझी। अब यहाँ पर सवाल ये है कि क्यों लड़की के मामा मामी ने भांजी की बलि दी, ऐसी क्या वजह थी उनके सामने, और फिर कैसे उन्होंने YouTube से तंत्र-मंत्र सीखा। आइए इस वीडियो में इसके पीछे की पूरी कहानी आपको बताते हैं। यहाँ पर 26 नवंबर को अनुष्का अपने पिता अवधेश के साथ पिता के मामा की रिश्तेदारी में एक लड़की की शादी में शामिल होने आई थी। 26 नवंबर को लड़की की बारात आनी थी। अनुष्का के पिता के ननिहाल के नए मकान में शादी की रस्में हो रही थी, जबकि पुराने मकान में घर के लोग रह रहे थे, जहां शेषनाथ यादव और उसकी पत्नी सविता, जो कि उत्तराखंड में काम करते हैं, वो भी शादी में शामिल होने अपने घर आए थे। अनुष्का 26 नवंबर की रात अचानक गायब हो गई। इसके बाद उसकी आसपास के इलाके में तलाश की गई, लेकिन सुबह तक वो कहीं नहीं मिली। इसी बीच अगले दिन यानी 27 नवंबर के दिन करीब 11 बजे अनुष्का की डेड बॉडी घर से 200 मीटर दूर खून से लथपथ मक्के के डंठलों के बीच में मिली। इसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। पुलिस ने बॉडी को परिवार को सौंपा। बच्ची को दर्दनाक स्थिति में देख पूरे परिवार में कोहराम मच गया। लेकिन अब पुलिस के सामने सवाल था कि आखिर इस बच्ची का मर्डर किसने किया। पुलिस को मौके वारदात से एक शॉल मिला। जब पूछताछ की गई तो ये शॉल बच्ची के पिता की मामी सविता का निकला। इसके बाद पुलिस ने सविता को हिरासत में लिया और उससे पूछताछ चालू की। पूछताछ के दौरान सविता ने पुलिस को बताया कि उसका परिवार उत्तराखंड में रहता है और उसका एक बेटा 22 साल का है जिसका नाम संजय है। संजय मानसिक रूप से बीमार है। सविता उसे ठीक करने के लिए तंत्र-मंत्र की साधना करती है। तंत्र-मंत्र उसने यूट्यूब से सीखे हैं।
सविता ने आगे बताया कि नवरात्रि में देवी मां उसके सपने में आई थी और कहा था कि अगर उसने किसी कुंवारी कन्या की बलि दे दी तो उसका लड़का ठीक हो जाएगा। यहाँ पर सविता और उसके पति शेषनाथ देवरिया शादी में आए हुए थे। समारोह में उनकी नज़र अनुष्का पर पड़ी। तभी सविता और उसके पति ने बच्ची को मारने का प्लान बना लिया। अनुष्का थोड़ा कम बोलती थी। 26 नवंबर को शाम करीब 5 बजे जब सब लोग काम में व्यस्त थे तो सविता ने मौका देखकर बच्ची को अपने पास बुला लिया और फिर रात में चाकू से वार कर उसकी हत्या कर दी। इसके बाद उसकी बॉडी के 5 अंगों से खून निकालकर बलि चढ़ाई और फिर देर रात उसकी डेड बॉडी को घर से थोड़ी दूर पास के खेत में फेंक दिया।
एक लगभग 12-13 वर्षीय बालिका का शव एक पेड़ के नीचे छुपाया हुआ हम लोगों को मिला था। इसमें अभियोग पंजीकृत पहले ही कर लिया गया था और इन्वेस्टिगेशन के दौरान इसको सक्सेसफुली वर्कआउट हमारी पूरी देवरिया पुलिस की टीम ने कर लिया है। और इसमें जो बालिका जिसकी मृत्यु हुई थी वो अपने पिता के साथ अपने पिता के मामा के यहाँ एक शादी के समारोह को अटेंड करने के लिए आई हुई थी और वहीं पिता के जो मामा हैं, मामा और उनकी पत्नी, इन दोनों के द्वारा ये घटना जो है की गई थी। इसमें जो इन दोनों ने इस घटना को एक्सेप्ट भी कर लिया है और सारे एविडेंसेस हम लोगों ने इसमें गैदर किए हैं। पूछताछ में इन लोगों ने हम लोगों को बताया है कि जो सविता, जो इस मृतका के पिता की मामी है, उनको स्वप्न में कोई देवी का विज़न आता था और देवी ने उन्हें स्वप्न में ये कहा कि अगर वो किसी इंसान की बलि देंगे, किसी बालिका की, तो उनका जो लड़का संजय, जो वो बताते हैं कि थोड़ा उसको मानसिक रूप से कुछ समस्या है, तो वो समस्या ठीक हो जाएगी। और इसी चीज़ को लेकर उन्होंने शादी के समारोह में, चूँकि सब लोग व्यस्त थे, उसका फ़ायदा उठाकर बच्ची को बहला फुसलाकर अपने घर पर उसको बुला लिया और फिर गला काटकर उसकी इन लोगों ने हत्या कर दी। ये पूरे घटनाक्रम का सक्सेसफुली हम लोगों ने वर्कआउट कर लिया और इस टीम जो जिसने ये वर्कआउट किया है उसको 50,000 रुपये का जो इनाम है वो डीआईजी गोरखपुर रेंज द्वारा घोषित किया गया है। और इसके अलावा डीआईजी सर ने ये भी कहा है कि इस टीम के सफल वर्कआउट के लिए डीजी कमेंडेशन डिस्क के लिए इनकी संस्तुति हम लोग के द्वारा की जाएगी।
पुलिस ने बच्ची के पिता के मामा मामी को गिरफ्तार कर लिया और आगे की कार्रवाई की जा रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, Crime Tak.